Hello everyone, welcome back to my channel in awesome mommie. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ चेहरे के लिए एक बहुत ही अच्छा होम मेड DIY exfoliator, जो एक chamical exfoliator और physical exfoliator दोनों का काम करता है और ये बहुत ही अच्छा रहता है फेस के लिए। तो सबसे पहले इस रेमेडीज़ के लिए मैंने ली है Brown sugar. Brown sugar में के ग्रैनुअल्स जो होते हैं वो एक बराबर होते हैं। ये आपकी skin पे ज़्यादा हार्श नहीं होता और इसमें नेचुरल ही ग्लाइकोलिक एसिड होते हैं जो आपके चेहरे से डेड सेल और dry skin को रिमूव करता है और skin को ब्राइटन अप करता है। फिर मैंने ली है Coffee. Coffee में बहुत ही अच्छा एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होती है जो, जो आपके चेहरे से डेड सेल को रिमूव करता है। फिर मैंने ली है Honey और फिर ये है Vitamin c powder यानी एल एस्कॉर्बिक पाउडर। यहाँ पे मिल्क की जगह पे मैंने यहाँ पे लिया है Milk powder और फिर मैंने ली है ऑयल और Bio oil या फिर बादाम रोगन ऑयल, आप दोनों में से कोई भी ले सकते हैं। Bio oil अगर आपके पास है तो बहुत ही अच्छा है। फिर आप ले सकते हैं एक आपकी मनपसंद का टोनर और इसे बनाना कैसे है तो सबसे पहले वन टेबल स्पून शुगर में वन टेबल स्पून ही मैंने Coffee ऐड कर दी है। Coffee में बहुत ही अच्छा हाई एंटीऑक्सीडेंट होता है। और फिर मैंने यहाँ पे ली है Honey. Honey थोड़ी जम गई है फ्रिज में रखने के कारण। ये ये skin के पोर को क्लीन करता है, जेंटल Exfoliator का काम करता है, मॉइस्चराइज़ करता है आपकी skin को डीपली और सनबर्न को रिमूव करता है और ग्लो लाता है skin पे। और इसके बाद आप मैं ऑयल में ले रही हूँ वन टेबल स्पून के जितना Bio oil. इसकी इंग्रेडिएंट लिस्ट बहुत ही मतलब बड़ी है तो मैं यहाँ एक्सप्लेन नहीं कर पाऊँगी, लेकिन ये 90 परसेंट लोगों को सूट करता है। इवन sensitive skin के लिए बहुत ही अच्छा फेस ऑयल है और dry skin के लिए बहुत ही लोगों का इस पर भरोसा है। फिर मैंने यहाँ पे ली है टोनर, जो आप कोई भी ले सकते हैं। वैसे ये मेरा फेवरेट टोनर नहीं है, अब ले लिए तो इसे बर्बाद तो नहीं कर सकते। तो उसके बाद मैंने यहाँ पे ली है Milk powder. Milk powder में higher concentration of vitamin and mineral होता है लिक्विड मिल्क की कंपैरिजन में, और इसमें लैक्टिक एसिड होता है ये जो एक chamical exfoliator का काम करता है। फिर मैंने यहाँ पे ली है दो पेंच के बराबर एल एस्कॉर्बिक एसिड जो skin को लाइटन अप करता है, आपके स्कार्स को रिमूव करता है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप दो से तीन ड्रॉप इसमें लेमन ऐड कर सकते हैं। फिर आप इस इन सारे इंग्रेडिएंट को बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और जो एल एस्कॉर्बिक पाउडर है उसके कारण मैं यहाँ पे बहुत ही अच्छे से मिक्स कर रही हूँ, क्योंकि उसके पार्टिकल्स जो हैं वो बिल्कुल भी घुल जाने चाहिए और तो आप इसे एक अच्छा मिक्स देंगे। वो आपके चेहरे को नुकसान पहुंचा सकता है अगर एल एस्कॉर्बिक पाउडर आपने अच्छे से नहीं घोला है तो। और अगर आपके पास ये नहीं है और विटामिन सी या फिर लेमन आपके skin को सूट नहीं करता है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं।
तो एक अच्छा मिक्स देने के बाद मैं इसे अपनी skin पे अप्लाई करूँगी फेस धोने के बाद, और फिर उसके बाद आपको इवनली अप्लाई करना है और आप देखेंगे कि फेस के जो डेड सेल हैं वो रिमूव हो जाएंगे। तो इस तरीके से इवनली अप्लाई करने के बाद आपको अपने हाथों से को गीला करना है। गीला इसलिए करना है क्योंकि ये जब आप इसे मसाज करेंगे सर्कुलर मोशन में तो ये आपकी skin पे हार्श नहीं होगा, धीरे धीरे मूव होता रहेगा। तो एक से डेढ़ मिनट तक आपको इस तरीके से पूरे skin पे मसाज करना है, बहुत ही जेंटली मसाज करना है और उसके बाद आपको इसे लगा के छोड़ देना है ऐसे ही। और आप चाहें तो एक DIY sheet mask इसके ऊपर से लगा सकते हैं। मैंने ऐसे ही छोड़ दिया था और फिर उसके बाद 10 मिनट के बाद आपको इसे फेस वॉश करना है और फेस वॉश करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ कि रिज़ल्ट कैसा है। और कोई भी अगर आप Exfoliator करते हैं, चाहे कोई भी हो, market वाली या फिर घर वाली, तो उसके बाद आपको एक फेस पैक लगाना बहुत ही ज़रूरी है। और फेस पैक आप ऐसा चुनना होगा आपको जो आपकी skin को सूद करे, और Exfoliator जो भी होता है वो थोड़े बहुत skin को हार्श करता ही है, तो आप ऐसा ही चुनेंगे जो आपकी skin को सूद करे। मैंने यहाँ पे मैंने घर का ही बना हुआ DIY face mask use किया है जो मैं घर पे ही बनाती हूँ और इसमें मैंने बनाना मैश करके डाला है, Honey डाला है और Coffee डाला है। और कोई भी इरिटेट करने वाली चीज़ मैं यूज़ नहीं करती हूँ आफ्टर Exfoliator. अगर आपकी skin dry and sensitive है, लाइक लेमन और कुछ ऑरेंज जूस वगैरह, तो वो सब मैं यूज़ करने से बचती हूँ आफ्टर स्क्रबिंग। तो अगर आप चाहते हैं कि ये फेस पैक मैं कैसे बनाती हूँ तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं उसके लिए एक सेपरेट वीडियो बना दूँगी। और, और सारे पाउडर को मैं घर बना के जो रखती हूँ वो छः सात महीने मेरे आराम से चल जाते हैं। और आप अलग-अलग आप, अगर आपकी skin dry है तो उसके लिए कौन सी इंग्रेडिएंट आप यूज़ कर सकते हैं और ऑयली है तो कौन से इंग्रेडिएंट यूज़ कर सकते हैं, उस तरीके से अलग-अलग फेस पैक बना के आप घर में रख सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर दीजिएगा और इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलती हूँ मैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।